हरियाणा में मौसम ने करवट बदली है। सुबह सुबह पानीपत, गोहाना, घरौंडा, अटेली, भिवानी, कोसली में बारिश हुई, जिससे कई जगह जल भराव हो गया। सड़कों और गलियों में एक फीट तक पानी भर गया। मौसम विभाग ने हरियाणा में आज पाँच जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। वहीं पंजाब में आज सुबह चार जिलों में बारिश हुई। हरियाणा और पंजाब दोनों जगह इकतीस जुलाई तक मानसूनी गतिविधियाँ जारी रहेंगी। हालाँकि मानसूनी हवाएँ कमजोर रहने के कारण दोनों राज्यों के ज्यादातर इलाकों में बारिश नहीं हो पाई, जिसके कारण उमस बनी हुई है। इकतीस जुलाई यानी आने वाले पूरे सप्ताह बारिश के आसार लगाए जा रहे हैं। इस दौरान राज्यों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। हरियाणा में एक दिन पहले गुरुवार को गुरुग्राम, पलवल और हिसार में बारिश हुई। वहीं पंजाब के भटिंडा में भी बारिश देखने को मिली। बीते कल गुरुवार को हुई गुरुग्राम में बारिश से जगह जगह जल भराव हुआ। न्यू गुरुग्राम में तो लंबा जाम लग गया, जिससे एसपीआर रोड पर यात्री परेशान हुए। इसके साथ ही कई लग्जरी गाड़ियाँ पानी में डूब गई, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। उधर हिमाचल प्रदेश के मनाली में बुधवार रात को बादल फटने से यहाँ के अंजनी महादेव नाले में बाढ़ आ गई। इससे भी भारी मात्रा में मलबा मनाली लेह सड़क पर आ गया, जिससे सड़क यातायात के लिए पूरी तरह बंद हो गया। बताया जा रहा है कि क्षेत्र में बादल फटने के बाद भारी बारिश हुई, जिससे यहाँ तबाही हुई। अंजनी महादेव नाले में आई बाढ़ की चपेट में एक मकान भी आ गया, जो पूरी तरह टूट गया। वहीं चंडीगढ़ में भी आज सुबह से ही मौसम बदला हुआ है। चंडीगढ़ के कई इलाकों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। हालाँकि पंचकुला और मोहाली के कई इलाकों में कल शाम से ही यह बारिश देखने को मिली, जिससे अब ट्राई सिटी के तापमान में भी गिरावट आएगी। मौसम विभाग ने आज और कल यानी शनिवार को बारिश के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक इन दोनों ही दिनों में अच्छी बारिश होने की संभावना है। यह बारिश आंधी और बिजली कड़कने के साथ हो सकती है। N1 Live की खास खबर।